Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो Directorate of Education GNCT of Delhi की तरफ से तीन दिसंबर 2021 के लिए मैथ्स की वर्कशीट है, worksheet number 124, class one के लिए वर्कशीट है। Learning आउटकम क्या रहेगा? Collects records using pictures और numerals and interprets simple information by looking at visuals. तो रिकॉर्ड को कैसे कलेक्ट करते हैं, कैसे इकट्ठा करना है हमें पिक्चर्स या नंबर्स का इस्तेमाल करके, और इन पिक्चर्स को देखकर हम जो है इंफॉर्मेशन यहाँ से कलेक्ट करेंगे। यहाँ सभी स्टूडेंट अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने टीचर का नाम लिखेंगे। तो आज हम पढ़ते हैं पोशाक की दुकान। शाइना की अम्मी की पोशाक की दुकान है जहाँ पर वे एक विद्यालय में पहनी जाने वाली पोशाकें बेचती हैं। उनकी दुकान में एक दिन की बिक्री के बाद कुछ ही पोशाकें बची हैं जिनके चित्र नीचे बॉक्स में दिए गए हैं। तो बॉक्स में पोशाकों के चित्र देखिए और सभी पोशाकों की संख्या गिनकर लिखिए। तो ये चित्र है हमारे पास पोशाकें और इनके जो ये है, इन चित्रों को देखकर हम इनकी संख्या जो है नीचे दिए गए बॉक्स में लिखेंगे। जैसे अगर फुल स्लीव स्वेटर की बात की जाए तो टोटल कितने हैं, एक और ये दो बचे हुए हैं, तो हमने यहाँ पे दो लिखा। और ये शर्ट और स्कर्ट के जोड़े की बात करें तो ये कितने हैं, एक, दो, तीन और ये चार, तो यहाँ पे चार लिखा। फिर ये हाफ स्लीव स्वेटर की अगर बात की जाए तो ये कितने बचे हुए हैं हमारे पास, एक, दो और ये तीन, तो यहाँ पे तीन लिखा। अगला देखते हैं अब अब अगर ये पैंट की बात की जाए तो पैंट हमारे पास कितनी बची हुई है, तो पैंट है, पैंट यहाँ पे कितनी बची हुई है, एक, दो और ये तीन, तो यहाँ पे हमने तीन लिखा। अब अगर हम ये टोपी की बात करें तो टोपी कितनी बची हुई है, यहाँ पे देखते हैं, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात, ठीक है। तो टोपियाँ टोटल कितनी बची हुई है, सात, तो यहाँ पे हमने सात लिखा। अगर ये हम आ, कोट की बात करें तो कोट कितने बचे हुए हैं, ये बचे हुए हैं एक, तो यहाँ पे एक लिखा। जुराब के जोड़े की बात करें तो कितने बचे हुए हैं हमारे पास, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच तो ये और छठा ये, तो जुराब का जोड़ा हमारे पास कितने बचे हुए हैं, छः बचे हुए हैं, तो हमने यहाँ पे छः लिखा। अब आगे देखते हैं, सबसे कम संख्या वाली पोशाक का चित्र बनाइए। जो जिसकी संख्या सबसे कम है उस पोशाक का आपको चित्र बनाना है। तो देखो सबसे कम संख्या कौन सी है, एक, किसकी है ये, जो कोट है इसकी, तो आप इसका चित्र बनाएंगे, ठीक है। सबसे ज़्यादा संख्या में कौन सी पोशाक बची, तो सबसे ज़्यादा संख्या किसकी है, ये सात है, और ये किसकी की है, ये है टोपी की, तो आप लिखेंगे टोपी, ठीक है। और इसका आपको चित्र भी बनाना, तो आप इसका चित्र भी बनाएंगे। अगला है जोड़े में मिलने वाली पोशाकों की संख्या बताइए और चित्र भी बनाइए। तो देखो जोड़े में कौन कौन सी चीज़ें मिल रही हैं, टोटल मिल रही हैं आ, ये है शर्ट और स्कर्ट का जोड़ा, ये है चार और ये है जुराबों का जोड़ा, ये कितनी है? छः। तो टोटल जोड़ों में मिलने वाली जितनी कितनी पोशाकें हैं? दो। और इनकी संख्या कितनी हुई? चार जमा में छः, यानी कि चार और छः कितनी हुई? दस। तो जोड़े में मिलने वाली पोशाकों की संख्या कितनी हुई? दस। और आपको इसका और इसका भी चित्र बनाना है, ठीक है? अब अभिभावकों के लिए सुझाव रहेगा कि विद्यालयों में सभी बच्चे एक जैसी पोशाक क्यों पहनते हैं? इस पर बच्चों से बातचीत कीजिए और उन्हें पोशाक का महत्व बताइए। और कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध लड़ाई में सुरक्षित रहने के लिए मास्क पहनना ज़रूरी है। तो आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।